सभी को नमस्कार ये टीना है और आज हमकम रखरखाव वाले इंडोर पौधों के बारे में बात कर रही हैं। हम इसे जिनके पास हरा अंगोठा नहीं है लेकिन फिर भी वे अपने घरों में कुछ प्रकृती लाना चाहते हैं। उनके लिए कुछ बहतरीन विकल्प है जिनके लिए बहुत अधिक प्रयास की अविशक्ता नहीं होगी। आइए दो पौधों से शुरू करें जो पूरे एक महीने बिना पानि के चल सकते हैं। सबसे पहले हमारे पास स्नेक प्लांट है। वे विभिन प्रकार के प्रकाशतरों को संभाल सकते हैं और सूखे को सहन करने के उनकी ख्षमता के लिए जाने जाते हैं। स्नेक प्लांट के साथ साथ हमारे पास जीजी प्लांट है जो कई तरह की रोशनी की स्थिती में पनब सकता है। इन दोनों पौधों में मोटी, मांसल पतियां होती हैं जो पानी जमा करती हैं, जिससे वे सुखी की अवधी में जीवित रह सकते हैं। वास्तव में, इन बार बार पानी देने की आविशक्ता नहीं होती है, उनमें एलोवेरा शामिल है। यह न केवल अपने उपचार कुलों के लिए एक महान पौधा है, बलकि इसकी देखपाल करना भी बहुत आसान है। यह उज्वल, अप्रत्यक्ष प्रकाश में पनपता है और इसे बार बार पानी देने की आविशक्ता नहीं होती है। हमारे पास जेट प्लांट भी है, यह धीरे धीरे बढ़ता है, इसलिए आपको इसके पढ़ने की चिंता नहीं करनी होगी और यह कम से मध्यम प्रकाश को सहन कर सकता है। साथ ही, यह सौभाग्य और समृधी लाने के लिए कहा जाता है। हिलो डेंडरोन, इसकी सुंदर दिल के आकार की पतियां होती हैं, और यह एक फ्लासिक हाउस अप्लांट है जिसकी देख़ाल करना भी बहुत आसान है। यह कम से मध्यम प्रकाश को सहन कर सकता है, और इसने बार बार पानी देनी की अविशक्ता नहीं होती है। इसके अलावा, चुनने के लिए कई अलग अलग किसने हैं, इसलिए आप अपनी शैली के अनुरूप एक खोच सकते हैं। अगर आपको यह विडियो अब तक मददकार लगा है, यदि आप लाइक बटन दबाएंगे और प्रिप्या अधिक उप्योगी टिप्स के लिए सिताले तो मैं वास्तब में सराहना करूंगा। पॉधों को लोटी। स्पाइडर प्लान, ये पॉधे शुरूआती लोगों के लिए और उन लोगों के लिए बहुत अच्छे हैं, जिनके पास पॉधों की देखफाल के लिए ज्यादा समय नहीं है। वे प्रकाश की एक व खुबसूरत किस्न की पत्तियों और कम रोशनी की स्थिती में पनपने की क्षमता के लिए जाना जाता है। ये हैं एक बहतरीन एर प्यॉरिफायर भी है, जो इसे इंडोर वायू कुनवत्ता में सुधार के लिए एक बढ़िया विकल्द बनाता है। ये किसी भी स्थान के लिए एक बढ़िया विकल्द बन जाता है। पीस लिली पीस लिली ना केवल अपने सफेद फूलो वाला एक खुबसूरत पौधा है, बल्कि इसकी देखभाल करना भी बहुत आसान है। ये है कम रोशनी और कम पानी को सहन कर सकता है, जो इसे व्यस् अपने पौधों को पानी देना भूल जाते हैं। अंत में हमें गड़े मिल गए हैं। अब ये है एक ऐसा पौधा है जिसे मैं भी संभाल सकता हूँ। ये है मोल रूप से अविनाशी है। इसके अलावा ये है एक लटकते पौधे से बहुत अच्छा कैस्केडिंग दिख आप इसे कम रोशनी या तेज रोशनी में रख सकते हैं। इसे थोड़ी तेर में पानी दे और यह बढ़ता रहेगा। आर यदि आप मेरे जैसे हैं और आप बिना किसी प्रयास की कुछ प्रकृती अपने घर में लाना चाहते हैं तो इन पौधों को आजमाएं। आपका घर आपको धन्यवाद देगा और आप नहीं करेंगे। तो इस प्रकार आपको यह मिलता है दोस्तों। दसकम रख रखाव वाले इंडोर पौधे जिनका मैं भी ध्यान रख सकता हूँ। खुछ भी टक्राने की चिंता से बचें। विन विन बेबी।